गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Manju Singh आज आपको नवीन पल्लव का पाठ 18 पढ़ाने जा रही हूँ। इसका नाम है झांसी की रानी। यह एक कविता है। इसकी कवित्री हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। आओ बच्चों, अब यह कविता पढ़ते हैं। इस कविता में वीरांगना लक्ष्मीबाई के शौर्य एवं वीरता का वर्णन रोमांचक ढंग से किया गया है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई वह भारतीय वीरांगना थी जिन्होंने स्वतंत्रता के लिए रणभूमि में हंसते हंसते अपने प्राण न्यौछावर कर दिए थे। भारत स्वतंत्रता के लिए सन अठारह में लड़े गए प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास इन्होंने अपने रक्त से लिखा था। उनका जन्म 19 नवंबर 1828 को वाराणसी में हुआ था। उनका बचपन का नाम मणिकर्णिका था, लेकिन लोग प्यार से उन्हें मनु कहते थे। उनकी माँ का नाम भागीरथी बाई और पिता का नाम मोरोपंत तांबे था। उनका विवाह झांसी के राजा गंगाधर राव के साथ हुआ था। विवाह के बाद उनका नाम लक्ष्मीबाई रखा गया। इन्होंने सिर्फ उनतीस साल की छोटी सी उम्र में ही अंग्रेजी साम्राज्य की सेना से युद्ध किया और अपने शौर्य से अंग्रेजों के दांत खट्टे कर दिए थे। इनकी मृत्यु सन 17 जून अठारह को हुई थी। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। अंग्रेजी दासता से त्रस्त अर्थात दुखी राजाओं को गुस्सा आ गया था। अब उन्होंने अंग्रेजों को हराने की अपने मन में ठान ली थी। बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी। ऐसा लगता था कि बूढ़े भारत में फिर से नई जवानी आ गई हो। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी। दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी।
झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने गुलाम भारत को आज़ाद कराने के लिए भारतीय सेना में चिंगारी लगा दी थी। अब सब राजाओं ने अपनी आज़ादी की कीमत पहचान ली थी और सबने अपने मन में अंग्रेज़ों को अपने देश से दूर भगाने की ठान ली थी। अर्थात सबने अंग्रेज़ों को अपने देश से भगाने का निश्चय कर लिया था। चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी। वह तलवार जो बहुत पुरानी थी, वह अठारह सौ सत्तावन में चमक उठी। अर्थात पुरानी तलवार भी अठारह सौ सत्तावन में युद्ध के लिए तैयार थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का उद्घोष करने वालों के मुँह से हमने यही कहानी सुनी थी। खूब लड़ी मर्दानी, वह तो झांसी वाली रानी थी। रणभूमि में मर्दों की तरह लड़ने वाली वह तो झांसी की रानी थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी। लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह, नाना के संग खेली थी। बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी। रानी लक्ष्मीबाई पेशवा के पुत्र नाना की बचपन की मुँह बोली बहन थी। अर्थात कानपुर के पेशवा के पुत्र नाना ने बचपन में ही रानी लक्ष्मीबाई की अद्भुत प्रतिभा से प्रभावित होकर उन्हें अपनी मुँह बोली बहन बना लिया था। लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी। उनका नाम लक्ष्मीबाई था और वह अपने पिता की इकलौती संतान थी। नाना के संग पढ़ती थी, वह नाना के संग खेली थी। वह नाना साहब के साथ ही पढ़ती थी और नाना के साथ ही खेलती थी। कानपुर के नाना साहब ने ही उन्हें युद्ध विद्या की शिक्षा दी थी। कानपुर के पेशवा के पुत्र नाना ने रानी लक्ष्मीबाई को अपनी मुँह बोली बहन बना लिया था। वह नाना के संग ही खेलती थी और नाना के संग ही पढ़ती थी। बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी। रानी लक्ष्मीबाई बाकी लड़कियों से अलग थी। उन्हें गुड्डे गुड़ियों की बजाय तलवार, कृपाण, तीर और बर्छी चलाना ही अच्छा लगता था। ये सब उसकी सहेली थी।
वीर शिवाजी की गाथाएँ उसको याद जबानी थी, बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रानी लक्ष्मीबाई को शिवाजी की वीरता की कहानियाँ भी मुजबानी याद थी। बुंदेलों के लोगों के मुँह से हमने रानी लक्ष्मीबाई की कहानी सुनी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। रणभूमि में मर्दों की तरह लड़ने वाली वह रानी तो झांसी की रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी, वह स्वयं वीरता की अवतार। देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। वह लक्ष्मी थी, परंतु वह दुर्गा थी, वह वीरता की अवतार थी। रानी लक्ष्मीबाई वीरता की अवतार थी, वह दुर्गा के समान ही वीर थी। देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार। जो मराठे सैनिक थे उसके तलवारों के वार देख करके प्रसन्न होते थे। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना, दुर्ग तोड़ना, ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। उसके जो प्रिय खेल थे, नकली युद्ध व्यूह की रचना करना, शिकार खेलना, सैन्य घेरना और दुर्ग तोड़ना थे। महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। महारानी लक्ष्मीबाई वीर तो थी ही, साथ में वह धार्मिक प्रवृत्ति की भी थी। महाराष्ट्र की जो कुलदेवी थी वे उनकी आराध्य थी, वे महाराष्ट्र की कुलदेवी की पूजा करती थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेलखंड के हर हर महादेव का उद्घोष करने वालों के मुँह से हमने यही कहानी सुनी थी। रणभूमि में मर्दों की तरह लड़ने वाली वह रानी तो झांसी की ही रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मीबाई झांसी में। चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। इन पंक्तियों में कवित्री ने रानी लक्ष्मीबाई के विवाह के बारे में बताया है। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में। जब महारानी लक्ष्मीबाई का विवाह गंगाधर राव के साथ हुआ तो वे रानी बनकर झांसी आ गई। चित्रा ने अर्जुन को पाया, शिव से मिली भवानी थी। चित्रा अर्थात चित्रांगदा, जिन्होंने अर्जुन को पाया। चित्रांगदा मणिपुर की महारानी थी, जिनका विवाह अर्जुन के साथ हुआ था।
भगवान शिव, जिनका विवाह भगवान अर्थात माता पार्वती के साथ हुआ था। बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। बुंदेलखंड में हर हर महादेव का उद्घोष करने वाले वीरों के मुंह से हमने यह कहानी सुनी थी। मर्दों की तरह लड़ने वाली रानी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई थी। शिक्षा। इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि देश पर मर मिटने वाले सपूतों से हमें प्रेरणा लेनी चाहिए और हमें भी अपने देश हित को ही सर्वोपरि समझना चाहिए और अपने देश के लिए अपने प्राण तक न्यौछावर करने के लिए तैयार रहना चाहिए, क्योंकि देश का हित ही सबसे बड़ा हित है।
शब्द मैत्री। भ्रुकुटी। भ्रुकुटी का अर्थ है भौं। गुमी। गुमी का अर्थ है खोई। फिरंगी। फिरंगी का अर्थ है अंग्रेज। हरबोलो। हरबोलो का अर्थ है राजाओं की वीरता और गौरव का घूम घूम कर गान करने वाली बुंदेलखंड की एक जाति। मर्दानी। मर्दानी का अर्थ है पुरुष जैसी। मुंह बोली। मुंह बोली का अर्थ है मुंह से कहकर जिस स्त्री से बहन का नाता जोड़ा जाता है। कृपाण। कृपाण का अर्थ है तलवार। पुलकित। पुलकित का अर्थ है प्रसन्न। आराध्य। आराध्य का अर्थ है पूजा की जाने वाली। भवानी। भवानी का अर्थ है देवी पार्वती। श्रुतलेख। फिरंगी, सत्तावन, मुंह बोली, लक्ष्मीबाई, कृपाण, आराध्य। बच्चों, ये शब्दार्थ और श्रुत लेख आपको अपनी कॉपी में लिखने हैं। धन्यवाद।